चौदह सितंबर को उत्तर प्रदेश के ग्राम बुलगड़ी थाना चंदपा में उन्नीस वर्ष की हिंदू धर्म की बालिका के साथ हुई बलात्कार की घटना के विरोध में पीथमपुर में विभिन्न सामाजिक संगठनों के द्वारा मिलकर घटना के आरोपियों के विरोध में अपना रोष प्रकट कर राष्ट्रपति के नाम तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा है और साथ ही योगी आदित्यनाथ की यूपी सरकार से और केंद्र सरकार से अपराधियों के खिलाफ जल्द से जल्द फास्ट ट्रैक कोर्ट के माध्यम से कड़ी कार्यवाही कर अपराधियों को फांसी की सजा देने की मांग करी है। पीथमपुर से संजय सोनगरा की रिपोर्ट।
बताइए क्या मामला है, किस संबंध में आपने आज ज्ञापन दिया है?
कि यहाँ की ये घटना है, बच्ची मनीषा वाल्मीकि और हिंदू समाज अनुसूचित जनजाति की बेटी थी। उनके साथ में कुछ असामाजिक तत्व के द्वारा पांच लोगों के द्वारा उसके साथ दुष्कर्म किया गया और दुष्कर्म करने के बाद उनकी जीभा काटी गई, रीढ़ की हड्डी तोड़ी गई, गर्दन की हड्डी भी उसकी तोड़ी गई और अस्पताल इलाज के दौरान कल रात को उसकी मृत्यु भी हो गई। इस विषय में हमने आज राष्ट्रपति महामहिम राष्ट्रपति महोदय के नाम पे आज ज्ञापन दिया पीथमपुर तहसील कार्यालय पर और महापंचायत इसकी कठोर निंदा करती है कि भविष्य में ऐसी घटना ना हो। अगर ऐसी घटना भविष्य में कहीं होती है तो हम पूरी आज आ, पूरे एस सी एस टी समाज और हमारे जितने भी सामाजिक संगठन हैं सब उग्र आंदोलन करेंगे और कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की मांग करते हैं प्रशासन, शासन प्रशासन से भी, और महापंचायत इसका कठोर विरोध करती है।
आपका नाम और पद बताइए।
मैं रुपेश कुमार नन्या ने, जिलाध्यक्ष पीथमपुर, मध्यप्रदेश महावाल्मीकि पंचायत।
सर, उत्तर प्रदेश के हाथरस बुलगड़ी गांव में चंदप्पा थाने के अंतर्गत हमारे एक हिंदू धर्म की बालिका जिसका नाम मनीषा ओम प्रकाश थी, उम्र उसकी उन्नीस साल, उस लड़की को कि हमारी धर्म के कुछ दरिंदों ने उसको जंगल में खेत में घेर के पांच लड़कों ने उसके साथ सामूहिक बलात्कार किया। बलात्कार करने के बाद उसकी गर्दन की हड्डी तोड़ दी। गर्दन की हड्डी तोड़ने के बाद भी उन दरिंदों का कार्य वहीं नहीं रुका, मन वहीं नहीं भरा। उन्होंने उस बालिका की जीवान भी काट दी। उस बालिका, ये घटना चौदह सितंबर की है। चौदह सितंबर के बाद वो मौत और जीवन की लड़ाई लड़ रही थी। कल उसको हमारे सभी सामाजिक संगठनों के द्वारा हाथरस से उसको दिल्ली एम्स ले जाना था, लेकिन दिल्ली एम्स में जगह न मिलने की वजह से सफदरजंग हॉस्पिटल दिल्ली में उसको भर्ती किया गया था। कल रात में उसकी तीन बजे उसका मृत्यु हुआ। हम लोग शासन प्रशासन योगी सरकार से मांग करते हैं, मध्यप्रदेश की बात नहीं है, ये योगी उत्तर प्रदेश की है। योगी में ऐसा, योगी राज में ऐसा कहा जाता है कि वहाँ राम राज्य है, लेकिन वहाँ राम राज्य होने के बाद भी अगर महिलाओं पे सतत अत्याचार हो रहे हैं तो हम लोग इसकी घोर निंदा करते हैं और यूपी सरकार को बर्खास्त करने की मांग करते हैं और राष्ट्रपति जी से ये मांग करते हैं कि जो ये अपराधी है, इन अपराधियों को फास्ट ट्रैक कोर्ट के माध्यम से जल्द से जल्द फास्ट ट्रैक के द्वारा इनकी सुनवाई हो और इन आरोपियों को जल्द से जल्द फांसी फांसी की सज़ा हो, ये हमारी मांग कर मांग है।
आपका नाम और पद बताइए।
डॉक्टर हेमंत कुमार, मध्यप्रदेश भीमसेना एवं सभी संगठनों के साथ पीथमपुर से।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।